हेलो गाइस, आप देख रहे हो tech guide VB YouTube channel. अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। chat gpt 30 नवंबर 2022 को लॉन्च हुआ है। तब से लेकर अब तक यह यूज़र्स के बीच चर्चा का विषय बन चुका है। हर व्यक्ति एवं एक्सपर्ट chat gpt को लेकर अपनी अपनी राय प्रस्तुत कर रहे हैं। बहुत से लोगों का कहना है कि chat gpt के आने से इंसानी नौकरी ख़त्म हो सकती है, तो बहुत से लोग को मानना है कि यह कई सारे सॉफ्टवेयर जैसे Google Search Engine को रिप्लेस करने वाला है। ऐसे में आइए जानते हैं chat gpt के बारे में। chat gpt को एक सर्च इंजन की तरह काम करता है। इसका जवाब देने का तरीका अलग है। गूगल में बहुत सी वेबसाइट मिलती है, chat gpt में आपके प्रश्न का विस्तार से उत्तर दिया जाता है। आप chat gpt से किसी भी सवाल का जवाब पूछ सकते हैं। यह विस्तृत उत्तर आपके स्क्रीन में प्रस्तुत करता है। chat gpt आर्टिकल की तरह आपके प्रश्न के उत्तर को समझाने की कोशिश करता है। chat gpt में चैट का अर्थ है बात करना और gpt का अर्थ है generative pre train transformer. Generative मतलब जो बना सकता है, प्री ट्रेन मतलब जिसे पहले से ट्रेनिंग दिया गया है, और ट्रांसफार्मर मशीन लर्निंग मॉडल जो सीख सकता है। जब भी आप इससे कोई सवाल पूछेंगे, यह आपको इंसानों की तरह सीधा जवाब देता है। वहीं जब आप गूगल में कोई सवाल पूछते हैं तो आपको ढेर सारी वेबसाइट का लिस्ट दिया जाता है। हालांकि chat gpt में आपको इमेज और वीडियो फॉर्मेट में डाटा नहीं मिलता है, यह सिर्फ टेक्स्ट फॉर्मेट में सीधा जवाब लिख कर देता है। chat gpt बना है open ai के gpt थ्री मॉडल पर और आने वाले समय में gpt फोर भी लॉन्च होने वाला है, जो कि gpt थ्री से भी ज़्यादा पावरफुल होगा। chat gpt बहुत सारे काम कर सकता है, जैसे कहानी लिखना, कोडिंग करना, म्यूज़िक लिरिक्स लिखना, किसी प्रसिद्ध व्यक्ति की स्टाइल में स्क्रिप्ट लिखना, यूट्यूब वीडियो स्क्रिप्ट लिख सकता है, ईमेल लिख सकता है, टेक्स्ट को रिफ्रेम कर सकता है, बायोग्राफी लिख सकता है, रेसिपी बनाना बता सकता है।
chat gpt का इस्तेमाल आप भी फ्री में कर सकते हैं, लेकिन इसका एक पेड प्लान भी है जिसमें आपको बीस डॉलर महीना देना पड़ता है। क्या chat gpt लोगों की jobs ख़त्म कर देगा? लोग कहते हैं कि content writer, script writer, software engineer, journalist, content creator, इन सभी की जॉब खा जाएगा, लेकिन यह बात पूरी तरह सही नहीं है। अभी के लिए तो chat gpt लोगों का जॉब नहीं ख़त्म कर पाएगा, बल्कि यह कई सारे मुश्किल काम को आसान बना देगा। ऐसा ज़रूर हो सकता है कि पहले जहाँ 50 कंटेंट राइटर थे, अब वहाँ सिर्फ 10 लोगों की ज़रूरत है। क्या chat gpt गूगल को ख़त्म कर देगा? chat gpt एक एआई चैटबॉट है जिसे कई सालों तक इंटरनेट पर मौजूद 2021 तक के डाटा पर ट्रेन किया गया है। वही गूगल एक सर्च इंजन है जहां आप इंटरनेट के सभी वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हैं। chat gpt को भी ट्रेन करने के लिए सर्च इंजन से ही डाटा लिया गया था, इसलिए सर्च इंजन का अस्तित्व तो अभी के लिए ख़तरे में नहीं है, क्योंकि सभी जानकारी लोग अपने वेबसाइट पर डालते हैं और सर्च इंजन का इस्तेमाल इन्हीं वेबसाइट को खोजने के लिए किया जाता है। अगर बात करें गूगल की, तो यह दुनिया का सबसे बड़ा सर्च इंजन है और आने वाले कुछ हफ्तों में ही यह google bard नामक एआई चैटबॉट अपने सर्च इंजन में लाने वाला है, जिससे chat gpt को टक्कर मिलेगी। फ़िलहाल के लिए गूगल को chat gpt ख़त्म नहीं कर सकता है, लेकिन गूगल भी अब पहले अब जैसे नहीं रहेगा, इसमें भी नई चीज़ें आएंगी। chat gpt के फ़ायदे क्या हैं? chat gpt का इस्तेमाल करके बहुत सारे फ़ायदे ले सकते हैं, जैसे यह आपको तुरंत ही सवालों का जवाब देता है, गूगल जैसा लिंक नहीं दिखाता है, यह अपने गलतियों को स्वीकार करता है। आप इसे यह बता सकते हैं कि इसके जवाब से आप संतुष्ट नहीं है। इसका इस्तेमाल आप फ्री में कर सकते हैं, पिछले सवाल को फॉलो अप कर सकते हैं। chat gpt के नुकसान क्या है? chat gpt के कुछ नुकसान है, जैसे इसके पास साल 2021 तक का सीमित डेटा है, यह समय समय पर डाउन होते रहता है, कभी-कभी सवालों का गलत जवाब भी देता है।
रियल टाइम की जानकारी आपको नहीं देता है। यह हिंदी भाषा को अच्छे से नहीं समझता है। और लास्ट रिसर्च पीरियड तक यह फ्री रहेगा, लेकिन बाद में पूरी तरह से पेड हो सकता है। chat gpt अभी तो शुरुआती चरणों में है, इसलिए आने वाले समय में इसमें कई सारे सुधार आएंगे और यह काफ़ी बेहतर बनता जाएगा। तो ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपके फ्रेंड के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। देखते रहिए, सीखते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद।